हेलो दोस्तों, मैं एक मिनट में ये बोलने की कोशिश करूँगा कि wild Honey और apiary honey में क्या फ़र्क है। Wild Honey जिसे कई लोग forest honey बोलते हैं, लेकिन वो नाम गलत है क्योंकि apiary forest में भी होती है तो उससे निकलने वाला शहद भी forest honey कहलाता है। एक्चुअली मेरे हिसाब से जो मेन फ़र्क है वो है शहद निकालने के तरीके में फ़र्क। मतलब अगर wild bee honey का अगर आप honey निकालना है तो आप honey के छत्ते को काट लेना पड़ता है, वो काट के कपड़े में डालकर squeeze करना पड़ता है। उस, उसका इसलिए उसका दूसरा नाम squeeze honey भी है। एक तो होगा squeeze honey और apiary honey. Apiary honey में जो man-made bee boxes रहते हैं उसमें से फ्रेम निकाल कर मशीन में डालकर घुमाया जाता है ताकि centrifugal forces से सिर्फ honey honey निकल जाए, वो apiary honey कहलाता है। तो अगर apiary honey और forest honey को आप बाजू बाजू रखें तो apiary honey ज़रा क्लियर clarity उसमें ज़्यादा होगी, मतलब transparency ज़्यादा होगी, जबकि जो squeeze honey है, जो wild bee का honey है, उसमें clarity कम होगी। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जब हम छत्ता काटते हैं और उसको squeeze करते हैं तो कई बार जब हाइजीनिक, क्योंकि ट्राइबल्स उतना हाइजीनिक एक्सट्रैक्शन नहीं करते, तो वो लोग कई दफ़ा उसका brood, larva और pollen सारा इसमें squeeze कर देते हैं, उसीलिए turbidity ज़्यादा होती है उसमें। तो इस, इससे पहले भी मैं एक वीडियो में बताया था कि अगर आपको कोई wild honey दे रहा है और वो ट्रांसपेरेंट है, मतलब वो चमकदार है, तो आप धोखा खा रहे हैं, मतलब वो wild honey नहीं हो सकता। तो बेसिक ये डिफरेंस है। इसके बारे में अगर आपके पास कुछ क्वेश्चन हो तब आप मुझे क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं उसका आंसर दूंगा।